हेलो गाइज, आज मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपका whatsapp profile photo किसी को नहीं दिख रहा है तो कैसे आप इस प्रॉब्लम को सही कर सकते हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, हमने तो whatsapp पे अपना profile photo लगा रखा हूँ, लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हो इस वाले फ़ोन में नहीं दिख रहा है। तो ये जो profile photo है ये किसी को भी whatsapp पे नहीं दिखता है। दोस्त लोग बोलते हैं भाई अपना profile photo तो लगा ले, लेकिन मैं यहाँ पे अपना profile photo लगा लिया हूँ लेकिन किसी को नहीं दिखता है। तो ये प्रॉब्लम आ रहा है। अगर आपके भी whatsapp में ये प्रॉब्लम है तो कैसे आप इसे सोल्व कर सकते हो, आज मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए फिर video को शुरू करते हैं। अगर आपको पसंद आए तो लाइक कर देना और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। सो गाइस, इसके लिए आपको करना क्या है, आपको whatsapp को ओपन करना है। काफ़ी सिंपल तरीके से आप इसे सोल्व कर सकते हो। अब whatsapp को ओपन करने के बाद साइड में आपको थ्री डॉट का ऑप्शन मिल जाता है, इस पर क्लिक करेंगे। नीचे सेटिंग्स का ऑप्शन मिल जाता है, सेटिंग्स पे टच करेंगे और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा अकाउंट का, आप इस पर क्लिक करेंगे। ऊपर ही आपको प्राइवेसी का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा profile photo का, आप इस पर क्लिक करेंगे। और यहाँ पे दोस्तों आपके में नो बॉडी सेलेक्ट होगा, तो नो बॉडी सेलेक्ट है तो इसका मतलब यह है कि आपका profile photo किसी को भी नहीं दिखेगा। और यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे ऊपर दो ऑप्शन है, एवरीवन एंड दूसरा है यहाँ पे, अ, माई कॉन्टैक्ट्स। अगर आप एवरीवन को सिलेक्ट करोगे तो आपका profile photo सभी को दिखेगा, whatsapp पे कोई भी हो सभी को दिखेगा आपका profile photo. वहीं अगर आप माई यहाँ पे आप माई कॉन्टैक्ट को सिलेक्ट करोगे तो आपका प्रोफाइल सिर्फ जिन जिन लोगों के नंबर आपके फ़ोन में सेव हैं उन्हीं को आपका profile photo दिखेगा। तो हम चाहते हैं कि whatsapp पे सभी को हमारा profile photo दिखे, तो इसके लिए हम यहाँ पे एवरीवन को सिलेक्ट करेंगे। तो आप यहाँ पे एवरीवन को सिलेक्ट कर लीजिएगा, कोई भी अगर है उसको हटा के आप सिंपल एवरीवन पे टच कर दीजिएगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे एवरीवन सेलेक्ट हो चुका है। और गाइस इसी के साथ ही साथ आप यहाँ पे नीचे आना, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा ब्लॉक्ड कॉन्टैक्ट्स का ऑप्शन, आप इस पर क्लिक करना और यहाँ पे देख लेना। हो सकता है कि अगर मान लो आपने किसी को ब्लॉक किया होगा तो उसको भी आपका profile photo नहीं दिखेगा। कुछ लोगों को, जिन लोगों को आपने ब्लॉक कर दिया होगा या फिर गलती से हो गए होंगे, तो यहाँ पे कॉन्टैक्ट्स अगर मिल जाते हैं तो उनको आप अनब्लॉक कर देना तो profile photo दिखने लगेगा। ओके, तो ये आप चेक कर लेना छोटा सा बस। अब आपको सिंपल बाइक आना है। अभी दोस्तों जो प्रॉब्लम है वो सोल्व हो चुकी है और अब दोस्तों आपका जो whatsapp का फ़ोटो है वो सभी को दिखेगा। चलिए मैं आपको चेक करा देता हूँ, जैसे कि इस वाले फ़ोन में है। और अब मैं whatsapp को ओपन करता हूँ तो गाइज आप देख सकते हो ये वाला जो profile photo है ये यहाँ पे शो होने लगा है, है ना। इस तरीके से आप इस प्रॉब्लम को इजीली सोल्व कर सकते हो। अगर आपको video पसंद आई हो तो यार लाइक कर देना, अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए video को एंड करते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।